दोस्तों, क्या अमित शाह और योगी आदित्यनाथ के बीच कोई लड़ाई चल रही है या अमित शाह बस जनता को बरगला रहे हैं, भटका रहे हैं? दोस्तों एस सी एस टी और ओबीसी के आरक्षण को लेकर योगी आदित्यनाथ और अमित शाह के बीच क्या खिचड़ी पक रही है? क्या चल रहा है अंदर ही अंदर बीजेपी के दफ्तर में 2024 में? एक तरफ़ अमित शाह कुछ और बयान देते हैं और दूसरी तरफ़ योगी आदित्यनाथ के वेबसाइट पे कुछ और ही लिखा मिलता है। क्या है पूरा मामला बताएँगे आपको इस वीडियो में, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा दोस्तों। साथ ही देश नीति को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। नमस्कार, स्वागत है आपका देश नीति में।
देश नीति केवल सच्ची और पक्की खबरें।
दोस्तों 2024 लोकसभा चुनाव में कई तरह की बात सामने उभर के आई, जिसमें एक तरफ़ राजनाथ सिंह बोलते हैं कि मोदी जी ये चुनाव बस अमित शाह के लिए लड़ रहे हैं, वहीं अमित शाह आरक्षण के विरुद्ध खड़े हो गए हैं। और इसी बीच दोस्तों योगी आदित्यनाथ की वेबसाइट पर कुछ अभिन्न प्रकार के शब्दों के साथ आरक्षण विरोधी वाक्य लिखा मिलता है, जिसका शीर्षक लिखा रहता है आरक्षण की आग में सुलगता देश। एक तरफ़ योगी आदित्यनाथ को भी वसुंधरा राजे और शिवराज सिंह चौहान की तरह चुनाव जीतते ही राजनीति से बाहर का रास्ता दिखाने की बातें हवा में तैर रही है। अब ये बात कितनी सही है और कितनी हवा हवाई, ये कहा नहीं जा सकता, लेकिन इस वेबसाइट पे जो लिखा है और अमित शाह के आरक्षण वाले बयान के बाद ये एक तरफ़ से सिद्ध हो गया है कि हो सकता है दोस्तों कि योगी आदित्यनाथ को उत्तर प्रदेश की कुर्सी छोड़नी पड़ जाए। इस वेबसाइट पे दिए गए 2014-15 के उल्लेख में लिखा है, किसी समाज अथवा जाति को अगर अक्रमण्य अथवा निकम्मा बनाना हो तो उसे बिना क्रम किए सुविधा प्रदान करते जाइए। दोस्तों, एक तो भाषा देखिए, निकम्मा बोला जा रहा है। साफ साफ आरक्षण से मिले न्यूनतम सुविधाओं न्यूनतम सुविधाओं को किस तरह के शब्दों से पिरोया जा रहा है इस वेबसाइट में। आप देखिए दोस्तों, आज भी कई ऐसे प्रदेश मिलेंगे, आज भी कई ऐसे गाँव मिलेंगे हमारे ही भारत में, जहाँ पर दलितों को, पिछड़े वर्ग के लोगों को कुएँ से जो है पानी तक भरने नहीं दिया जाता है, कुएँ के आसपास भटकने नहीं दिया जाता है। और यहाँ कुछ इस अंतर को कुछ हद तक खत्म करने के लिए जहाँ एक छोटा सा प्रयास आज भी जारी है आरक्षण के माध्यम से कि जो लोग कुएँ से पानी नहीं भर पा रहे हैं उन्हें पढ़ाई की सुविधा दी जाए, उन्हें नौकरी की सुविधा दी जाए, उसी को मिटाने की बात योगी आदित्यनाथ अपनी इस वेबसाइट में करते हुए दिख रहे थे। देखिए आगे लिखते हैं, निश्चित ही एक समय के बाद आक्रमण्यता एवं निकम्मापन उस जाति अथवा समाज में सर्वत्र दिखाई देगा। भारत की विभाजनकारी राजनीति ने आजादी के बाद इस देश और इसके समाज को स्वावलंबी बनाने के बजाय अधिकारिक, संकीर्ण एवं आक्रमण्य अवश्य बनाया है। जन्मत्ता जाति व्यवस्था का दुष्परिणाम इस देश को कितना नुकसान पहुंचाएगा कहना कठिन है, लेकिन इसके कारण जो सामाजिक असमानता फैली थी उस अस, उस सामाजिक असमानता को समाप्त करने के लिए स्वतंत्र भारत ने जो तैयारी और तरकीबें निकाली, उसने यह खाई और बढ़ाई है। भारत की जातिगत सामाजिक व्यवस्था ने हिंदू समाज में अपने ही बंधु बांधवों के साथ जिस प्रकार का व्यवहार किया, उससे उभरने के लिए समाज में समतामूलक व्यवस्था लागू हो। सामाजिक रूप से अस्पृश्य और अछूत कहा जाने वाला यहाँ का बहुत बड़ा अपने आप को जो एक समाज की जो मुख्य धारा से जुड़ा हुआ है, वो महसूस कर सके और गर्व से इसे, इस समाज और राष्ट्र का एक अभिन्न अंग अपने आप को मान सके। दोस्तों, इसके आगे भी लिखा है कि संविधान में कई तरह के बदलाव की ज़रूरत है, जिसमें आरक्षण को अब राजनीतिक मुद्दे का एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा बताया गया है।
आरक्षण की आग में सुलगता देश। और योगी जी ने इस दो पन्ने के लेख में, ये करीब 2014 या 2015 में लिखा होगा, ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। ये बिल्कुल हमारे संविधान पर, बाबा साहब अंबेडकर के संविधान पर ये सीधा आक्रमण है। ऐसे शब्द निकम्मा बनाने वाला आरक्षण और कहते हैं विभाजनकारी राजनीति करने वाला आरक्षण।
वहीं अमित शाह बोलते हैं कि धर्म के नाम पर आरक्षण तो असंवैधानिक है, लेकिन जब दलितों का वोट अमित शाह ने देखा कि आरक्षण और संविधान बदलने वाली बात पे धीरे धीरे घट रहा है, तब उन्होंने बोलना शुरू कर दिया कि भाजपा को आरक्षण के साथ है, हमेशा थी, उल्टा हम तो आरक्षण के रक्षक हैं। दोस्तों, आरक्षण देश का और राजनीति का काफ़ी महत्वपूर्ण और बहुत पुराना हिस्सा रहा है। हर राजनीतिक पार्टी इस मुद्दे पे फंसती ज़रूर है या फिर उभरती है, लेकिन योगी आदित्यनाथ का ये संदेश इस वक्त ऐसे उभर के आना और अमित शाह के विरुद्ध इस संदेश का क्या मतलब निकला जा सकता है दोस्तों, कहा नहीं जा सकता। वहीं एक वायर की रिपोर्ट भी ये कह रही है कि उत्तर प्रदेश के मतदाताओं के लिए भिन्न है 2024 चुनाव। हालाँकि इसमें एक प्रश्न भी आया है कि उत्तर प्रदेश के मतदाताओं के लिए क्यों भिन्न है 2024 चुनाव। दोस्तों, कहते हैं कांग्रेस में प्रत्याशी चुनाव लड़ते हैं, वहीं भाजपा में संगठन इस ज़िम्मेदारी को उठाता है और इस चुनाव उत्तर प्रदेश में भाजपा का रुझान इस चुनाव काफी ज्यादा कम है, जो कि वायर की स्टोरी में भी है। इस बार भाजपा कार्यकर्ता में वो जोश नहीं है जो पिछले चुनाव था। और रही बात मोदी जी की, तो राजनाथ सिंह ने ये तो साफ कर दिया कि मोदी जी अमित शाह के लिए चुनाव लड़ रहे हैं। अब आप बताइए दोस्तों, एक तरफ हवा है कि अमित शाह मोदी के बाद गद्दी संभालेंगे और वहीं योगी आदित्यनाथ को सत्ता से बाहर फेंकेंगे, और इसी बीच मोदी के काशी में पूजा करते वक्त आपको याद हो कि मीडिया चैनल्स ने भी योगी आदित्यनाथ की शक्ल को ब्लर करके दिखाया था। दोस्तों, ये सभी बातें एक साथ जोड़ी जाए तो मामला साफ पता चलता है। हालाँकि योगी आदित्यनाथ ने वही कहा जो भाजपा के नेता अक्सर जाने अनजाने कहते और करते दिखते हैं। और रही बात योगी आदित्यनाथ को सत्ता से बाहर फेंकने की, तो अरविंद केजरीवाल ने 2019 में भी ये कहा था कि अमित शाह गृह मंत्री बनेंगे अगर 2019 में प्रधानमंत्री मोदी जी जीत जाते हैं। और इस बार वो साफ-साफ बोल रहे हैं कि योगी आदित्यनाथ को सत्ता से बाहर किया जा सकता है। इस पे आम आदमी पार्टी काफी ज्यादा उछल रही है। अब देखना बाकी है कि चुनाव के बाद असल में होता क्या है। बाकी आपको इस वीडियो से क्या समझ आया, इस रिपोर्ट को आप कैसे देखते हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। और इस चुनावी माहौल में दोस्तों आपको चुनाव के सारे अपडेट्स मिलते रहे, बाकी राजनीति से जुड़े सभी अपडेट्स आपको हम देते रहें, उसके लिए आपको देशनीति को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बाकी आप देख रहे थे देशनीति, मैं आपके साथ गेटी भाव्या। देखते रहें सच्ची और बेबाक पत्रकारिता देशनीति के साथ। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। वंदे मातरम। धन्यवाद।